हे दोस्तों, SreeparnaSree चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो है ना, ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है उन लोगों के लिए जिन लोगों को उनका पार्टनर अच्छे से भाव नहीं देता है, सही से उनके साथ बात नहीं करते हैं और उनको थोड़ा इग्नोर करते हैं। अगर आप फ़ोन करते हो तो पार्टनर सही से रिस्पॉन्स नहीं करते हैं या फिर कॉल करते हैं तो जल्दबाजी करते हैं रखने के लिए। मतलब कि मेन बात यह है कि टोटली आपको इग्नोर्ड फील होता है। आपको लगता है कि पार्टनर अब पहले जैसा आपको प्यार नहीं कर रहा है, वो आपको इग्नोर कर रहा है, वो आपको सही से भाव नहीं दे रहा है। तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। आज मैं आपको तीन ऐसे रहस्य के बारे में बताऊंगी। अगर आप सही से ये तीन रहस्य सुन लिए, समझ लिए और इसका अप्लाई कर पाए तो वही पार्टनर आपके पीछे पड़ जाएंगे, आपके साथ बात करने के लिए तरसेंगे, तड़पेंगे। बिल्कुल ही साइकोलॉजिकल वीडियो है, पूरा वॉच कर लीजिए, इसमें आपका ही फ़ायदा है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल में नहीं हो और ऐसे वीडियोस रेगुलरली चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि मेरे आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना करो। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रहस्य में आ जाते हैं जो अगर आप अपने लाइफ में इम्प्लीमेंट करोगे तो आपकी लाइफ में चमत्कार हो जाएगा। जो पार्टनर अभी आपके ऊपर इतना ज़्यादा टॉर्चर कर रहे हैं मेंटली, वो खुद आपके पीछे पड़ जाएंगे, आपके पीछे पीछे आएंगे, आपके साथ बात करने के लिए ना तरसेंगे। तो पहला जो पॉइंट है ना, यह है दोस्तों मौन का रहस्य। अगर आपको मौन का रहस्य नहीं पता है तो आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा ही होगा। क्योंकि दोस्तों जब आप बहुत ज़्यादा बात करते हो तब आप कहीं ना कहीं खुद को खो देते हो, और जब आप खुद को खो दोगे तब सामने वाला आपको कैसे वैल्यू करेंगे। सबसे पहली बात, आपको अपने आप को पहचानना पड़ेगा। जब आप बात करते हो तब आपका फोकस पूरा ही सामने वाले के ऊपर रहता है। सामने वाला किस बात से खुश होगा, किस बात से उसका रिएक्शन कैसा होगा, इन्हीं सारी चीज़ों के ऊपर आपका फोकस रहता है और इस चक्कर में आप खुद को ही भूल जाते हो। आप निरंतर बातें करते रहते हो, कुछ भी बोले जाते हो। कभी आप पार्टनर को खुश करने का प्रयास करते हो, कभी आप पार्टनर को अच्छा फील कराने का प्रयास करते हो, मतलब कुछ भी करते हो आप सामने वाले के ऊपर ही आपका फोकस रहता है। तो अगर ऐसा आप करते जाओगे तो पार्टनर आपको क्यों भाव देंगे? उसको तो कोई ज़रूरत ही नहीं है कि वो आपके बारे में कुछ सोचे, क्योंकि आप तो कंटिन्यूअसली बातें कर रहे हो और जो भी आप बातें कर रहे हो उसमें आपके अंदर के सारे राज भी बाहर आप डाल रहे हो। तो पार्टनर को आप में इंटरेस्टिंग सा कुछ लगता ही नहीं है। आप ही बताओ, जिनके साथ आप बहुत सारे बातें करते हो उनके बारे में आपको सब कुछ पता चल ही जाता है, तो आप कोई खास इंटरेस्ट उसके ऊपर थोड़ी लेते हो। और जो आपसे कम कम बात करते हैं आप उस पर ही इंटरेस्ट लेते हो। आपको लगता है पता नहीं ये क्या सोच रहा होगा, पता नहीं इसके साथ मैं कैसे बात करूँ। आपका फोकस उन पे होता है जो कम बात करते हैं। तो सेम चीज़ आपके ऊपर भी अप्लाई होता है दोस्तों। अगर आप कम बात करोगे तो पार्टनर का फोकस आपके ऊपर होगा, पार्टनर आपको वैल्यू देने लगेंगे। और अगर आप मौन का रहस्य समझ गए, अगर आप कम बात करना अपनी आदत में ले आए, मौन होना आप अपना स्वभाव बना लेते हो कि अगर मुझे ज़रूरत नहीं है तो मैं फालतू की बकवास बातें नहीं करूँगा या फिर नहीं करूँगी। ये लड़का लड़की सबके लिए समान कारगर है। तो ये चीज़ अगर आप कर पाओगे ना, वही पार्टनर जो अभी भाव नहीं दे रहा है ना, वो आगे पीछे घूमेंगे आपके। वो सोचेंगे कि इसके दिमाग में चल क्या रहा है, पहले तो इतना बातें करता था और अभी तो मेरे साथ सही से बात भी नहीं करता है। तो अभी आप उसके पीछे भाग रहे हो ना, आपको लग रहा है वो आपको भाव नहीं दे रहा है। देखो वो कैसे आपके पीछे आ जाता है, वो आपके आगे पीछे आगे पीछे घूमेंगे, आपके मुंह से दो लफ्ज़ सुनने के लिए पागल रहेंगे। तो अपनी बातों को वजनदार बनाओ, अपनी बातों को वैल्यूएबल बनाओ। और ये कब होगा? जब आप निरंतर फालतू की बकवास बातें करना बंद करोगे, तभी आपकी बातों की वैल्यू बढ़ेगा। क्योंकि दोस्तों जो चीज़ बहुत ज़्यादा अवेलेबल होता है उसका वैल्यू कम हो जाता है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा बात करोगे ऑब्वियसली आपकी बातों की वैल्यू कम हो जाएगा। इसीलिए आप बातें कम करो और मौन की इम्पोर्टेंस को समझो। जैसे जैसे आप मौन की तरफ बढ़ोगे वैसे वैसे पार्टनर के नज़र में आपका वैल्यू अप होता जाएगा। अब दोस्तों दूसरे पॉइंट में आ जाते हैं। दूसरा कौन सा रहस्य है जो आप अपने ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने के बाद पार्टनर आपके पीछे पड़ जाएंगे। तो दूसरा जो पॉइंट है यह है दोस्तों, आपको सेल्फ डिपेंडेंट होना पड़ेगा। बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि पार्टनर तो मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, मुझे अपनी आंखों पे बिठा के रखते हैं, तो मुझे भला पैसा इनकम करने की क्या ज़रूरत है। दोस्तों वो आपको आंखों पे बिठा के रखते हैं, लेकिन अगर आप उनके कंधे पे बैठ के उन्हीं का पैसा खाओगे, उन्हीं के पैसे से आप पलोगे, तो वो आपको रिस्पेक्ट नहीं करेगा। मैं आज बोल रही हूँ, आप लिख के ले लो, चाहे आप अभी किसी भी पोजीशन में हो, अगर आप सोच रहे हो मेरा पार्टनर मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, मुझे भला पैसा इनकम करने की क्या ज़रूरत है, तो आज के डेट देखे ना, मेरा बात आप लिख लो। ज़िंदगी में कभी ना कभी ऐसा मोड़ आएगा जब आपको ये लगेगा कि मैंने बहुत गलत डिसीजन ले लिया कि मैं अपने पैरों पे खड़ा होना नहीं चूज़ किया। क्योंकि दोस्तों अगर आप सेल्फ डिपेंडेंट नहीं बनते हो, कोई भी आपको रेस्पेक्ट नहीं करेंगे। अगर आप किसी के भी पैसे से पलते हो, आपको खाना मिल रहा है, किसी के पैसे से आपको कपड़ा मिल रहा है, तो उस इंसान से आप वैल्यू का आशा नहीं कर सकते। आप खुद सोचो ना, आप अगर किसी के लिए पैसा खर्चा करते हो तो आप उस इंसान को उतना ज़्यादा वैल्यू कर पाते हो? पॉसिबल ही नहीं है। हम अपने नौकरों से पैसा दे के काम करवाते हैं, क्या हम उनको रिस्पेक्ट करते हैं? वो तो हमारे लिए बहुत सारा काम करते हैं, फिर भी हम उनको रिस्पेक्ट नहीं करते हैं क्योंकि उनको हम पैसा देते हैं। तो हम जिसे पैसा देते हैं उनको हम रिस्पेक्ट नहीं करते हैं। इसी तरह से दोस्तों आपका पार्टनर अगर आपको पैसा दे रहा है और आप उसके पैसे से ही खाना पीना चला रहे हो, अपना सब कुछ चला रहे हो, तो वो आपको रिस्पेक्ट नहीं देंगे। इसीलिए दोस्तों आपको सेल्फ डिपेंडेंट होना पड़ेगा ही पड़ेगा। अगर आप सेल्फ डिपेंडेंट होते हो आपका वैल्यू कभी ख़त्म नहीं होगा। लेकिन अगर आप सेल्फ डिपेंडेंट नहीं होते हो और पार्टनर के पैसे से ही आपका सब कुछ चलता है, तो जैसे ही झगड़ा होगा, जैसे ही कुछ होगा, आपका वैल्यू सबसे पहले गिरेगा। सबसे पहले आपको वो नीचे नज़र से देखेंगे कि ये तो मेरे ही टुकड़ों पे पलता है। इसीलिए दोस्तों आपको कभी भी, चाहे सामने वाला आपको कितना भी प्यार करे, लेकिन उसके पैसे से आप अपना ज़िंदगी बिताओगे ऐसा सोचना बहुत ज़्यादा गलत है। और अगर आप सोच रहे हो तो अभी इस सोच को बदलने की ज़रूरत है। और अगर आप सेल्फ डिपेंडेंट बनते हो तो देखना पार्टनर कैसे आपके पीछे पड़ जाता है। जो अभी भाव नहीं देता है ना, क्योंकि उसको पता है आप तो कुछ कर नहीं सकते, आप तो गधे हो, लेकिन उसको दिखा दो कि मैं गधा नहीं हूँ, मैं चाहूँ तो तुमसे भी ज़्यादा इनकम करके मैं दिखा सकता हूँ या फिर दिखा सकती हूँ। और जैसे ये चीज़ आप करना स्टार्ट कर दोगे ना, सिर्फ करना ही स्टार्ट कर दो, फिर ही देखो ना आपका वैल्यू किस तरह से बढ़ता है। ठीक है, अब थर्ड रहस्य में आ जाता है, जो पार्टनर आपको भाव नहीं देता है, अगर आप चाहते हो वो आपके पीछे पड़ जाए तो आपको थोड़ा सा खुराफाती आइडिया इस्तेमाल करना पड़ेगा। और वो आइडिया आपको किस चीज़ में इस्तेमाल करना है? उसको जलाने के लिए, उसको थोड़ा थोड़ा जेलस करने के लिए। कभी कभी क्या करना, आप ऑनलाइन रह के सो जाना। पार्टनर को लगेगा कि अरे यार इतना देर तक ये ऑनलाइन किसके साथ बात कर रहा है, लेकिन कोई प्रूफ नहीं है। अगर आप प्रूफ के साथ उसको जेलस करवाओगे तो वो आपको कैरेक्टरलेस बोलेंगे। ठीक है, तो आपको कोई प्रूफ नहीं देना है, आपको इनडायरेक्ट तरीके से उसको जेलस फील करवाना है। या फिर कभी-कभी आप अपने किसी फ्रेंड के साथ फ़ोटो खींच के डीपी में लगा दो। ठीक है, इस तरह से अगर आप उसको थोड़ा-थोड़ा जेलस फील करवाओगे ना, फिर देखना कमाल, जो पार्टनर अभी भाव नहीं दे रहा है ना, वो आगे पीछे आगे पीछे घूमेंगे। एक चीज़ याद रखना दोस्तों, पार्टनर भाव तभी नहीं देते हैं जब उनको लगता है कि ये तो मेरे ही पीछे पड़ा है, इसका तो मेरे अलावा और कोई ऑप्शन ही नहीं है, इसका तो मेरे अलावा जाने का कोई रास्ता ही नहीं है, ठिकाना ही नहीं है, तभी पार्टनर आपको भाव नहीं देते हैं। और ये जो तीन रहस्य मैं बताई ना, ये तीन रहस्य अगर आप सही से सुने हो, समझ गए हो और इसको आप अप्लाई करोगे तो पार्टनर के दिमाग से ये वाला थॉट चला जाएगा कि इसका तो मेरे अलावा कोई है ही नहीं। क्योंकि जब आप मौन होते हो तब आपके आगे का प्रोग्राम उसको पता ही नहीं चलता है, आगे का कोई प्लानिंग उसको समझ में नहीं आएगा।
जब आप सेल्फ डिपेंडेंट होते हो तब पार्टनर को लगेगा कि यार ये मेरे से अगर जुदा भी हो जाए तो इसको खाने पीने या रहने का कोई दिक्कत नहीं होगा, तो ये कभी भी जा सकता है, ठीक है। और थर्ड जो मैं बताई, आपको उसको जलाना पड़ेगा। जिससे आप थोड़ा थोड़ा जलाते हो तो पार्टनर को लगेगा कि यार ये शायद किसी के चक्कर में है, तो इसको अपने वश में करना पड़ेगा, इसको कैप्चर करना पड़ेगा, नहीं तो ये मेरे से दूर चला जाएगा। और ये चीज़ जब उसको फील होगा ना, तभी वो आपको फिर से भाव देना स्टार्ट करेंगे और आपके आगे पीछे घूमेंगे। लेकिन आप लोग जो गलती करते हो, जब से वो भाव नहीं देते तो आप उसके पीछे पड़े रहते हो, गिड़गिड़ाते हो, रोते हो, उससे प्यार की भीख मांगते हो। इससे उनके दिमाग में जो चलता है ना कि ये तो मेरे अलावा कहीं नहीं जा सकता, तो वो चीज़ और ज़्यादा डीप होता है, स्ट्रॉन्ग होता है। तो आप ही बोलो कि वो कैसे चेंज होगा, इसीलिए वो चेंज नहीं होता है और आप लोगों के मन में ये बस जाता है कि ये चेंज नहीं होने वाला। तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, बस आप गलत रास्ते में चलते हो। मैं आपको जो रास्ता बता रही हूँ आप करके देख लो, देखना वही पार्टनर जो अभी भाव नहीं दे रहा है ना, वो कैसे आपके आगे पीछे मक्खी की तरह मंडराता है। तो ज़रूर ये चीज़ आप अप्लाई करना, फिर आप मुझे कमेंट करके बोलना कि आपके लाइफ में क्या-क्या परिवर्तन हुआ है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। ऐसे वीडियोस रेगुलरली चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा लीजिए ताकि मेरे आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना करो। दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।